नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं MP Police Constable के रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको MP Police Constable का रिजल्ट चेक करना है। आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको MP Police Constable का रिजल्ट चेक करना है। तो आपको बता दें, रिजल्ट चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर अपने फोन या कंप्यूटर में ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में ये सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MP Police Result 2024। आपको इस लिंक पर क्लिक करके इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MP Police Result 2024 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन नंबर फिल करने हैं जो कि कुल 13 डिजिट्स के होंगे। एप्लीकेशन नंबर को फिल करने के बाद यहां पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को कुछ इस प्रकार से फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ को यहां पर आप क्या करेंगे, डेट ऑफ बर्थ को यहां पर आप कुछ इस प्रकार से फिल कर देंगे। डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के बाद यहां पर सबसे पहले आपको अपने मदर नेम के 2 करेक्टर लिखने हैं और उसके बाद यहां पर आपको लिख देने हैं अपने आधार नंबर के लास्ट 4 डिजिट। जो भी लास्ट 4 डिजिट है वो लिख देंगे। उसके बाद यहां पर ये जो कैप्चा कोड है उसे सॉल्व करना है और सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। ऊपर यहाँ पर आप अपने बारे में बेसिक डिटेल देख पाएंगे, उसके ठीक नीचे यहाँ पर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जो है रिजल्ट स्टेटस देखने को मिल जाएगा, क्वालिफाइड है या फिर not qualified. तो कुछ इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, आप MP Police Constable का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।